हेलो स्टुडेंट्स सिफ सक्सेस चैनल में आपका स्वागत है आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास 10 की बोग फिस्ट फ्लाइट की पोयम जिसका नाम है फॉग और जिसे लिखा गया है कैरल सेंडवर्ग के द्वारा देखिए इस पोयम में हमारे जो पोयट है उन्होंने क्या बताया है अब देखिए इस पोयम में हमारे जो पोयट है कैरल सेंडवर्ग उन्होंने बताया है कि दा फॉग कम्स फॉग मतलब होता है कोहरा अर्थात कोहरा कैसे आता है तो उन्होंने इस छोड़ी सी पोयम में जो फॉग होता है फॉग का कंपैरीजन एक कैट के साथ किया है जिस तरीके से एक बिल्ली दबे पैर आती है उसी तरीके से जो कोहरा है जो फॉग है वो भी बिल्ली की तरह आता है अर्थात आपने भी नोटिस किया होगा जब भी cat आती है और वो चुपके से आ जाती है और हमको उसके आने का आवास नहीं होता है जब हम उसको real में देख लेते हैं तब हमको पता चलता है कि cat आई है अन्य था जब वो आती है तो उसके आने से कोई भी sound produce नहीं होता है इसी तरीके से हमने देखा है ठंडियों के मौसम में जब कोहरा आता है तो जब हम सुबह से उठते हैं तो हमें अपने घर के अंदर उसका कोई भी आवास नहीं होता लेकिन जैसे ही हम छट पर जाकर या बाहर जाकर दीखते हैं तब हमको समझ में आता है कि कोहरा आ गया है और ये जो कोहरा होता है वो शमुद्र के उपर और शहर के उपर च्छा जाता है अर्थाथ जिस तरीके से एक बिल्ली आकर बैट जाती है उसी तरीके से ये जो कोहरा है वो भी आकर बैट जाता है ये बहुत ही साइलेंट तरीके से बैटता है और साइलेंट तरीके से चला जाता है अर्थात इस लेशन में जो पोएट है हमारे टेरल सेंडवर्ग उन्होंने बताया है कि जो कहरा है उसका जो आने का तरीका होता है वो एक बिल्ली की तरह ही होता है क्योंकि जब बिल्ली हमारे घर में अंदर एंटर होती है तो हमें पता नहीं चलता है लेकिन जैसे ही जैसे मेरा खुद का experience भी मैं इसमें include करना चाहती हूँ तो जैसे ही मेरे घर में बिली आती है और वो खुद से ही kitchen का gate खोल लेती है और जैसे ही वो kitchen का gate खोलती है तब मुझे उस time उसका पता चलता है कि किसी ने kitchen का gate खोला है अन्य था वो उपर से enter हो जाती है और किसी को कानो कान हबा भी नहीं लगती है इसी तरीके से जो कौरा होता है वो भी silently तरीके से आ जाता है और silently तरीके से चला जाता है इसी तरीके से जो एक cat होती है वो भी silent तरीके से आती है और silent तरीके से चली जाती है तो ये बहुती सुन्दर एक छोटी सी पोयम है और इस पूरी पोयम में Fog और Cat का comparison किया गया है इसके question answer देखने के लिए आप जो मेरी नीचे subscription link दी गई है उसमें आप देख सकते हैं